मेरा नाम है साहिल और आप देख रहे हैं Anni Sports with Sahil. आज मैं ऐसे प्रोडक्ट को लेकर आया हूं जो इंडिया में बहुत ही कम लोग यूज करते हैं। लोगों को आइडिया भी नहीं है कि इस प्रोडक्ट का यूज क्या है या इसे लोग पहनते क्यों हैं। मैं बात करने वाला हूं Tights या Tighty की। अगर आपको लगता है कि Tights या Tighty सिर्फ गर्ल्स के लिए होती है तो यहाँ आप गलत है। कई लड़के Tighty पहनने से घबराते हैं, लेकिन Tighty यूज करने के बाद आप जान पाओगे कि ये एक्चुअली में वर्क कैसे करता है। Tighty आपको एक्सरसाइज करने में उतनी हेल्प कर सकता है जितना एक शॉर्ट्स पहनकर आप नहीं कर सकते। Tighty हमें रनिंग और जिम में सबसे ज्यादा हेल्प करता है। Tighty की एक खास बात यह है कि जब आप Tighty यूज करो तो आपको अंडरगारमेंट पहनने की जरूरत नहीं होती। Tighty बॉडी में अच्छे से फिट हो जाता है और आपके बॉडी पार्ट को अंडरगारमेंट की तरह ही सपोर्ट देता है। अगर आप Tighty के अंदर से कुछ भी पहन रहे हो तो ये आपके पसीने को सोखने में प्रॉब्लम करता है। अब बात करते हैं कि Tighty कितने तरह के आते हैं और हमें कौन सा यूज करना चाहिए। सबका आंसर मिलेगा, बस इस वीडियो को बिना स्किप किए देखना, क्योंकि मैं Tighty के बारे में छोटी छोटी बातें भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए, Tighty आपको मार्केट में, मार्केट मतलब ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही समझना, मार्केट में आपको हाफ और फुल दोनों ही मिल जाएंगे। नायलॉन लाइक्रा कपड़ा का बना रहता है, इसलिए ये स्ट्रेचेबल रहता है। कॉटन कपड़ा का नहीं यूज करना चाहिए क्योंकि कॉटन कपड़ा ज्यादा स्ट्रेचेबल नहीं रहता और पसीने से भीगने के बाद हमारे पसीने को एब्जॉर्ब कर लेता है और भारी हो जाता है। कॉटन के कपड़े हमें रनिंग करने के टाइम साइड से हमें रैशेस भी देने लगते हैं। नायलॉन लाइक्रा कपड़ा में पसीना नहीं ठहरता, जिसके कारण इसका वेट भी हल्का रहता है। इसलिए आपको नायलॉन लाइक्रा कपड़ा से बना हुआ Tighty ही यूज करना चाहिए। ठंड के मौसम में आप फुल Tighty यूज कर सकते हैं या गर्मी के मौसम में एंकल तक या शॉर्ट Tighty यूज कर सकते हैं। मैं अपनी राय दूं तो गर्मी के मौसम में शॉर्ट Tighty ही यूज कीजिए, फुल को थोड़ा अभी अवॉइड कीजिए। किस तरह की Tighty हमें यूज करना चाहिए? जब भी हम Tighty पहने तो हमें ऐसा लगना चाहिए कि हमारे स्किन के ऊपर एक और स्किन की परत आ गई हो। बिल्कुल कंफर्टेबल और फिट रहना चाहिए। अगर आपको पहनने के बाद कंफर्टेबल नहीं लग रहा या रनिंग करने टाइम आपको ज़्यादा टाइट लग रहा है तो तुरंत ही एक साइज बड़े Tighty में स्विच कर जाइए, क्योंकि ज़्यादा टाइट वाला Tighty पहनने पर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। आप इसे स्विमिंग में भी यूज कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पानी इसमें नहीं ठहरता, भीगने के बाद भारी नहीं होता, स्ट्रेचेबल होने के कारण कहीं फंसता भी है तो जल्दी फटेगा नहीं और स्लिप करने टाइम आप आराम से मजे कर सकते हो। इलास्टिक Tighty के अलावा हमें नाड़ा वाला Tighty भी मार्केट में देखने को मिलता है। अगर आपका साइज बढ़ता घटता रहता है तो आप नाड़ा वाला Tighty भी ले सकते हो, क्योंकि आप ढीला या टाइट बांधकर कंफर्टेबल रह सकते हो। अगर आपको नाड़ा वाला Tighty मिल जाए तो ये आपके लिए अच्छा चॉइस हो सकता है। Tighty के साइज को लेकर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मार्केट में हर साइज के लोगों के लिए अवेलेबल है। मान लीजिए आपको डबल एक्सेल साइज लेना है, Tighty देखने टाइम आपको छोटा लग सकता है, लेकिन पहनने के बाद ये बिल्कुल फिट आएगा। इसलिए आप जो साइज यूज करते हैं वही साइज लीजिए। छोटा बड़ा देख कर लेंगे तो आप कंफ्यूज हो सकते हो, लेकिन ध्यान रहे अगर आपका थाई बड़ा है तो आप अपने से एक साइज बड़ा ले सकते हो। अगर आप ढीला Tighty यूज करना चाहते हो, बॉडी फिट Tighty आपको कंफर्टेबल नहीं लग रहा, तब आप एक जॉक स्ट्रैप पहन कर इसे यूज कर सकते हो। जॉक स्ट्रैप एक लंगोट की तरह होता है, इसे तभी यूज करें जब आपको जरूरत लगे। एक और पॉइंट है जो Tighty परचेस करने टाइम आपको ध्यान में रखना चाहिए। कुछ Tighty ट्रांसपेरेंट होते हैं, धूप में जाने से स्किन दिखने लगता है, इसलिए परचेस करने टाइम ध्यान रहे कि कपड़ा थोड़ा मोटा हो या डार्क कलर का हो, ये आपके स्किन को छिपाने में हेल्प करेगा। प्राइस की बात की जाए तो अच्छे क्वालिटी के हाफ Tighty ढाई सौ, तीन सौ से लेकर पाँच सौ तक मिल जाते हैं और फुल Tighty पाँच सौ, छह सौ से लेकर हजार रुपए से ऊपर भी जा सकता है। अच्छे क्वालिटी की Tighty इसलिए लेने के लिए कह रहा हूँ क्योंकि Tighty कंफर्टेबल रहना जरूरी होता है। प्लास्टिक ढीला हो जाने से यूजलेस हो जाता है और अच्छे क्वालिटी की Tighty जल्दी डैमेज भी नहीं होता। अगर आप अब भी Tighty पहनने में कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हैं तो आप ऊपर से एक लॉन्ग टी शर्ट या शॉर्ट भी पहन सकते हैं।
शॉर्ट्स पहनने के बहुत से फायदे हैं। बहुत से Tighty में पॉकेट नहीं होता तो आप पॉकेट के लिए ऊपर से शॉर्ट्स पहन सकते हैं। Tighty पतला होता है और ठंड के समय आपको एक एक्स्ट्रा लेयर की जरूरत पड़ती है, ऐसे में आपको एक शॉर्ट्स हेल्प कर सकता है। और अगर मान लो आपको रनिंग के बाद कहीं जाना है तो Tighty पहन के तो नहीं जा सकते, तब आप शॉर्ट्स का यूज कर सकते हो। इतना कुछ Tighty के बारे में हम जान ही गए हैं, तो चलिए कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान की बात कर लेते हैं। आपने नोटिस किया होगा हमारे Tighty या शॉर्ट्स में एक स्टिकर लगा होता है जिसमें लाइट पड़ने पर चमकने लगता है। कई लोगों को यह पसंद नहीं आता और इसे हटा दिया करते हैं। अगर ये स्टिकर आपकी Tighty में है तो इसे बिल्कुल भी हटाने के बारे में मत सोचना, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। अगर आप अर्ली मॉर्निंग उठ रहे हो या जिम के लिए जा रहे हो तो आप अंधेरे में ही घर से निकल जाते हैं। ऐसे में आप चल रहे हो या रनिंग कर रहे हो और सामने से कोई बड़ी गाड़ी आ जाए तब ये स्टिकर आपका हेल्प करेगी। इसमें लाइट पड़ते ही ये रिफ्लेक्ट करता है, जिससे सामने वाले को पता चल जाता है। चलिए आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, और अगर अभी तक SCRIBE नहीं किया तो SCRIBE कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।